नमस्कार, उत्तर प्रदेश की खबरों में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Deepak_Kumar. उत्तर प्रदेश के उन्नाव कांड के आरोपी विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को तीन शस्त्र लाइसेंस रद्द कर दिए हैं। आपको बता दें, उन्नाव जिला मजिस्ट्रेट कोर्ट में विधायक के शस्त्र लाइसेंस रद्द करने के प्रकरण में विधायक पक्ष के वकील न पहुंचने से शुक्रवार को सुनवाई टल गई, लेकिन देर शाम आरोपी विधायक के तीनों शस्त्र लाइसेंस रद्द कर दिए गए। आपको बता दें, उन्नाव डीएम ने आयुध लिपिक को बुलाकर शस्त्र लाइसेंस रद्द करने का आदेश जारी किया है। गुजरात सरकार की पुस्तकों में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के गलत नारे पढ़ाए जाने को लेकर बसपा सुप्रीमो मायावती ने सवाल उठाते हुए कहा कि यह कांग्रेस की तरह भाजपा के दलित विरोधी चेहरे को उजागर करता है। बसपा सुप्रीमो ने इसमें तत्काल सुधार करने की मांग की है। आपको बता दें, उन्होंने शनिवार को ट्वीट पर कहा कि शिक्षित बनो, संघर्ष करो, संगठित रहो। बाबा साहेब डॉक्टर का वह अमर वाक्य है जो करोड़ों दलितों व पिछड़ों को आगे बढ़ाने की प्रेरणा व शक्ति देता है, पर गुजरात सरकार की पुस्तकों में उसे गलत तरीके से पढ़ाया जा रहा है। उन्नाव कांड की रेप पीड़िता को न्याय दिलाने की मांग के लिए प्रदेश कांग्रेस पार्टी ने हस्ताक्षर अभियान चलाने का फैसला लिया है। इसमें प्रदेश व्यापी अभियान का शुभारंभ शनिवार को हो सकता है। आपको बता दें, जानकारी देते हुए कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता ने कहा कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा उठाए गए कदम से पीड़िता को न्याय मिलने की उम्मीद तो जगी है, लेकिन जिस तरह से सरकार आरोपी विधायक समेत अन्य आरोपियों को संरक्षण दे रही है, उससे तो यही लगता है कि जब तक विधायक को तिहाड़ जेल नहीं भेजा जाता तब तक पीड़िता व उसके परिजनों की जान को गंभीर खतरा बना रहेगा, जिसके लिए प्रदेश भर में तीन दिन तक हस्ताक्षर अभियान चलाया जाएगा। उन्नाव दुष्कर्म कांड की पीड़िता की कार में टक्कर मारने के आरोपी ट्रक चालक को तीन दिन की पुलिस कस्टडी रिमांड पर दिए जाने को मंजूरी मिल गई है। आपको बता दें, सीबीआई की ओर से लोक अभियोजक रामबाबू कन्नौजिया ने आरोपियों को सात दिन के लिए पुलिस कस्टडी में दिए जाने की मांग करते हुए अर्जी दाखिल की थी, जिस पर फैसला लिया गया है। इससे पहले कड़ी सुरक्षा के बीच ट्रक चालक और क्लीनर को अदालत में पेश किया गया था। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली मथुरा में पहली बार भव्य और दिव्य श्री कृष्ण जन्माष्टमी का आयोजन करने जा रही है। बता दें, जन्माष्टमी का आयोजन सत्रह तारीख से चौबीस तारीख तक मथुरा और आसपास के मंदिरों और धर्म स्थानों में किया जाएगा। इसके लिए बड़े स्तर पर सांस्कृतिक व धार्मिक गतिविधियां भी आयोजित की जाएंगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहली बार मथुरा में श्री कृष्ण जन्मोत्सव को पूरी भव्यता व दिव्यता के साथ मनाने के निर्देश दिए हैं। इस बुलेटिन में इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए समाचार इंडिया के साथ, खबर से लेकर असर तक।